हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम करेंगे फ्रेंट पेस फ्रेंट पेस बेसिकली यूज होता है आपका डिजाइन वेब पेस हमें जो कोडिंग है वो रिमेंबर रखने की जुरूरत नहीं होती जैसा कि हम एच्टियमल की कमांड्स को याद रखते हैं इट आलसो स्पोर्ट्स कास्केडिंग स्टाइल शीट्स तो डिजाइन तिंग ओन वेब पेजिस फ्रेंट पेस इस बैस्ट फॉर मेकिंग स्मॉल वेब साइट्स स्मॉल वेब साइट बढने के लिए बहुत ही अच्छा एप्लिकेशन है फ्रेंट पेस तो चलिए हम इसे प्रैक्टिकली रन करते हैं और इसकी विंडो के बारे में जानते हैं देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो मेरा ओफिस ओनलाइन जहां लिखा हुआ है वहाँ पर मेरी कुछ वेब साइट लिखी हुई है यह मेरा साइड पैनल है इसको मैं साइड पैनल बोलूँगी जहां पर हम वेब साइट को त्यार करते हैं और कुछ शो भी होती है देखिए एंड इसके बाद उपर आता है मेरा मैनू बार स्टैंडर्ड टूल बार फोर्मेटिंग बार और यहाँ जहां से हम format कर सकते हैं यह chrome है जो list कुली हुई थी यह scroll bar है इदर अगर मैं paste पे कुछ लिखूंगी तभी scroll bar show होगा यह body tag है देखिए यहां पे working area देखिए यहां body tag और नीचे है design view जहां से designing जो भी हम करेंगे वो show होगी split यनि कि window को दो भाग में divide करेगा coding area भी दिखाएगा और जो हम object लगाएंगे वो भी दिखाएगा और preview में जो भी हम अपनी website पे बनाएंगे वेb page पे वो show होगा आईए चलिए हम इसमें working area में कुछ entry करते हैं यहां सबसे पहले मैं कुछ type करते हूँ this is my first page अभी सिरफ हम यहां पे यह character लिखते हैं तो देखिए यहां पे उपर body के साथ paragraph tag add हो गया है and यह देखिए यहां पे मैंने इसे underline, italic and bold कर दिया तो यह सब tag भी show हो रहा है coding area में देखेंगे हम देखिए जो html में हम type करके लिखते हैं वही tags को हम option के according यूज़ करते हैं और website त्यार करते हैं आगे हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं characters को दिखिए यहां पे मैं increase कर रहे हूं font size तो मेरा font tag भी add हो गया है bullets, numbering, color जो भी मैं यहां पे देना चाहते हूं वो हम add कर सकते हैं आने वाली वीडियो में मैं इसको add करूंगी next मैं यहां लिखते हूं welcome to my channel हम यह character फिट से लिखते हैं और इसकी मैं alignment left करती हूं इस तरह से इसकी alignment left कर रही हूं मैं और यहां पे एक paragraph भी create करेंगे हम मैं यहां कुछ paragraph में लिखते हूं और अभी हम यहां पे एक paragraph लिखते हैं front page is used to design the website without remembering of html commands it also sports cascading style css front page is best for small websites तो इस तरह से हम यहां पर dear friends paragraph create कर लेते हैं और यह देखिए यहां पर paragraph tag भी मेरा continue है अब यहां पर मैं कुछ changes करना चाहते हूं जैसे कि मैं चाहते हूं कि मेरे paragraph और उसके लिए हम सबसे पहले यहां पर अपने paragraph को select करेंगे और उसके बाद हम paragraph में paragraph को select करेंगे और paragraph को select करने के बाद format में जाएंगे format में जाने के बाद यहां पर paragraph में जाएंगे and first line indent यनि कि paragraph में अगर हम space देना चाहते हैं उसका margin set करना चाहते हैं तो हम यहां पर उसका space set कर सकते हैं देखिए यहां पर front page में में थोड़ा सा space add हो गया है और ज़्यादा space देने के लिए में यहां से फिट से format में जाऊंगी paragraph पहले मैंने 20 दिया था अब मैं यहां 50 दूंगी आप ज़्यादा space create कर सकते हैं और इस तरह से देखिए अब यहां पर आप mark you tag लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आप text को select करेंगे insert पे जाएंगे and web component में जाएंगे फिर dynamic effects mark you पे क्लिक करेंगे mark you पे क्लिक करते ही यहां पे इसकी setting properties आ गई है आप left देना चाहते हैं right देना चाहते हैं जैसा कि हमने html में किया था इसके behavior को alternate करना चाहते हैं जो भी setting करेंगे और ok करेंगे और preview पे क्लिक करेंगे तो यह देखिए मेरा mark you tag भी जो है आपका add हो गया है इस तरह से आप एक web page त्यार कर सकते हैं remaining topics हम आने वाली videos में करेंगे thank you for watching